हाय एवरीवन, इस वीडियो में jharkhand GK का एक PRACTICE SET देखते हैं, जिसकी सहायता से आप अपनी JSSC की तैयारी को जांच सकते हैं। तो चलिए देखते हैं jharkhand GK booster dose set 10। यह सेट JSSC के सभी परीक्षाओं के लिए अति महत्वपूर्ण है। तो बिना देर किए हुए पहले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। तो पहला क्वेश्चन है, चाईबासा से प्रकाशित क्रांतिकारी पत्रिका तरुण शक्ति का संपादक कौन था? तो चाईबासा से क्रांतिकारी पत्रिका प्रकाशित होता था जिसका नाम था तरुण शक्ति। इसके संपादक कौन थे? तो इसके संपादक कौन थे? तो चारों ऑप्शन के अनुसार आनंद कमल चक्रवर्ती जो थे तरुण शक्ति नामक पत्रिका के संपादक थे। और तरुण, तरुण शक्ति कहाँ से प्रकाशित होते थे? चाईबासा से। अब दूसरा सवाल देखते हैं, निम्नलिखित में से कौन सा स्थल जैनियों का झारखंड में एक प्रमुख तीर्थ स्थल है? तो जैन धर्म का झारखंड में प्रमुख तीर्थ स्थल कौन सा है? यहाँ पे चार ऑप्शन दिया गया है, तो चारों ऑप्शन के अनुसार कौन सा सही होगा? तो जैन का धर्म का प्रमुख तीर्थ स्थल जो है पार्श्वनाथ की पहाड़ी हो जाएगा, पार्श्वनाथ पहाड़। और पार्श्वनाथ पहाड़ जो है जैन धर्म से संबंधित है। और पार्श्वनाथ पहाड़ से जितने भी सवाल बन सकते हैं सारे सवाल फटाफट एक बार रिवाइज कर लीजिए। पार्श्वनाथ पहाड़ है कहाँ पे? यह सबसे पहले जान लीजिए, यह झारखंड के गिरिडीह जिले में है और यह झारखंड की सबसे ऊंची चोटी है। और पार्श्वनाथ पहाड़ की ऊंचाई कितनी है? ऊंचाई जो है 1365 मीटर है। अगर फीट में बात की जाए तो फीट में कितनी है? 4480 फीट जो है फीट में आता है, लेकिन अगर कन्वर्ट कीजिएगा तो चौवालीस उनासी के आसपास आता है। लेकिन जेपीएससी और JSSC ने ऑप्शन में 4480 डाला रहता है। अगर बात करें पार्श्वनाथ पहाड़ में जैन धर्म के जो टोटल 24 तीर्थंकर हुए उनमें से 20 तीर्थंकरों ने पार्श्वनाथ के पहाड़ पर अपने निर्वाण की प्राप्ति की है। अगर, अगर आखिरी निर्वाण की प्राप्ति करने वाले तीर्थंकर कौन थे? तो जैन धर्म के जो 23वें तीर्थंकर थे पार्श्वनाथ, उन्होंने आखिरी निर्वाण प्राप्त करने वाले जैन तीर्थंकर हुए हैं। अगर इसे अन्य नाम से भी जाना जाता है, इसे सम्मेद शिखर के नाम से भी जाता है, जाना जाता है, सम्मेद शिखर या शिखर जी के नाम से भी जाना जाता है, ये भी माइंड में रखिएगा। अगला सवाल देखते हैं, असहयोग आंदोलन के समय झारखंड का कौन सा क्षेत्र इसका केंद्र था? उन असहयोग आंदोलन कब हुआ था? सन 1920 में। इसका मुख्य केंद्र झारखंड में कहाँ था? तो इसका मुख्य केंद्र था रांची था। ऑप्शन बी इसका सही हो जाएगा। अगला देखते हैं, कॉलम ए और कॉलम 2 को मिलाना है। एक कॉलम 1 में दिया गया है जलकुंड और कॉलम 2 में दिया गया है किस जिले में स्थित है। अगर बात करें तो सूरजकुंड, सूरजकुंड कहाँ पे है? तो सूरजकुंड जो है हजारीबाग जिले में स्थित है। इसके बाद कौन है? तेतुलिया। तेतुलिया जो है कहाँ पे है? धनबाद में है। और तातापानी कहाँ पे है? तो तातापानी आपका पलामू में है। इसके बाद बन जाता है दुआरी। दुआरी जो है जलकुंड जो है चतरा में है। तो इसका दो दो तीन चार एक, दो तीन चार एक किसमें है? तो ऑप्शन बी इसका सेटिस्फाई हो जाएगा। और सूर्यकुंड के बारे में एक पॉइंट नोट कर लीजिए, यह झारखंड के हजारीबाग जिले में स्थित है। यह झारखंड की सबसे अधिक गर्म जलकुंड है और इसका तापमान कितना रहता है? अठासी डिग्री सेल्सियस। अगला सवाल है, नागरमल मोदी ने विधवाओं में निराश्रित महिलाओं के लिए अबला आश्रम की स्थापना किस वर्ष की थी? तो अबला आश्रम की स्थापना किसके द्वारा किया गया है? नागरमल मोदी के द्वारा। कब? सन 1935 में। तो ऑप्शन सी सही हो जाएगा। अगला सवाल है, निम्नलिखित में से किस ऑपरेशन का संबंध भूमि सुधार से है? तो कौन से ऑपरेशन का संबंध भूमि सुधार से है? तो आपको बताना है। तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑपरेशन टोडरमल का संबंध जो है भूमि सुधार से है। और ऑपरेशन ग्रीन हट क्या है? तो ऑपरेशन ग्रीन हट जो है झारखंड से नक्सल को नक्सलवाद को खत्म करने के लिए चलाया गया अभियान है। और ऑपरेशन वरुण क्या है? पेयजल उपलब्ध करवाने का ऑपरेशन था। ऑपरेशन कोम्ब क्या था? डकैती पर लगाम लगाने के लिए ऑपरेशन चलाया गया था, ऑपरेशन कोम्ब। अगला है, रांची में दैनिक प्रभात खबर का प्रकाशन कब प्रारंभ हुआ? तो दैनिक प्रभात खबर का प्रकाशन रांची से कब प्रारंभ हुआ है? तो इसका सही आंसर हो जाएगा चौदह अगस्त सन उन्नीस सौ चौरासी को, ऑप्शन सी इसका सही हो जाएगा। अगला है, सैनिक वेश धारण कर किया जाने वाला झारखंड का एक लोक नृत्य कौन सा है? तो झारखंड का कौन सा लोक नृत्य है जिसमें जो नर्तक होते हैं वे सैनिक वेशभूषा धारण करके डांस करते हैं? तो वह नृत्य है पाइका नृत्य। इससे एक और सवाल बनेगा, पाइका नृत्य में वीर वीर रस की प्रधानता होती है। तो वीर रस की प्रधानता किस नृत्य में होती है? पाइका नृत्य, जिसमें नर्तक सैनिक वेशभूषा धारण करके डांस करते हैं। अगला है, इन एनसाइक्लोपीडिया मुंडारिका के रचनाकार कौन है? तो एनसाइक्लोपीडिया मुंडारिका जिसकी रचना 1915 में हुई है, उसके रचनाकार कौन है? तो इसके रचनाकार जो है फादर हॉफमैन है। ऑप्शन ए सही हो जाएगा। अगला है, झारखंड की एक क्षेत्रीय भाषा जो संपर्क भाषा के रूप में पूरे झारखंड में सभी भाषा भाषियों के बीच प्रचलित है। और यह सवाल jssc में पूछा जा चुका है। तो झारखंड के क्षेत्रीय भाषा है जिसे झारखंड के संपर्क भाषा के रूप में भी उपयोग किया जाता है और सभी क्षेत्र भाषियों के बीच प्रचलित है, तो वह भाषा है कौन सा हो जाएगा? नाग, नागपुरी। ऑप्शन डी इसका सही हो जाएगा। अगला है, जनगणना 2011 के अंतिम आंकड़ों के अनुसार झारखंड में जनसंख्या घनत्व निम्नलिखित में से कितना है? तो जनगणना 2011 के अनुसार झारखंड का जनसंख्या घनत्व कितना है? तो इसका सही आंसर हो जाएगा 414 व्यक्ति प्रति वर्ग किलोमीटर। आपको बताना है झारखंड का लिंगानुपात कितना है 2011 जनगणना अनुसार? और झारखंड में सबसे कम लिंगानुपात कहाँ पे है? सबसे कम जो है धन, धनबाद में है और सबसे अधिक कहाँ है? पश्चिमी सिंहभूम में। ये भी माइंड में रखिएगा। अगला है, झारखंड में प्रवाहित होने वाली एकमात्र नदी कौन है जो स्वतंत्र रूप से समुद्र में गिरती है? तो झारखंड की एकमात्र नदी कौन है जो अपना जल सीधे समुद्र में गिराती है? तो वह नदी कौन सा है? तो वह नदी जो है स्वर्णरेखा नदी है। तो स्वर्णरेखा नदी झारखंड की एकमात्र नदी है जो अपना जल समुद्र में स्वतंत्र रूप से गिराती है। और स्वर्णरेखा नदी कहाँ गिरती है? तो स्वर्णरेखा नदी जो है बंगाल की खाड़ी में जाके गिरती है। तो बंगाल की खाड़ी इसका सही आंसर होगा स्वर्णरेखा नदी। अगर बात करें स्वर्णरेखा नदी कहाँ से निकलती है? यह जो है रांची के नगड़ी से निकलती है। और स्वर्णरेखा नदी के किनारे बसा एक प्रमुख औद्योगिक शहर कौन सा है? जमशेदपुर, ये भी माइंड में रखिएगा। और अजय नदी कहाँ से निकलती है? तो अजय नदी आपका जो है मुंगेर बिहार से निकलता है। और बराकर नदी जो है कहाँ से निकलता है? हजारीबाग के पदमा से निकलता है बराकर नदी। और दामोदर नदी कहाँ से निकलता है? आपका दामोदर नदी जो है लातेहार का टोरी क्षेत्र से निकलता है दामोदर नदी। और झारखंड की सबसे लंबी नदी है और इसे देव नदी के नाम से भी जाना जाता है। और झारखंड की सबसे अधिक प्रदूषित नदी भी यही है, इसे बंगाल के शोक के भी नाम से दामोदर को जाना जाता है। अगला है, जनसंख्या की दृष्टि से झारखंड में, देश में झारखंड का कौन सा स्थान है? तो जनसंख्या 2011 की दृष्टि से झारखंड का देश भर में स्थान क्या है? तेरहवां स्थान है। अगर पूछे परसेंट कितना है, भारत की कुल जनसंख्या का झारखंड में परसेंट कितना है? Two point two point seven two percent जो है भारत की कुल जनसंख्या का झारखंड का हिस्सा है two point seven two percent. अगर एरिया में कितना है आपको कमेंट करके बताना है, भारत की कुल एरिया का झारखंड का क्षेत्र कितना है, कितना परसेंट, आपको कमेंट करके इसका आंसर देना है। अगला है, झारखंड में पाई जाने वाली किस जनजाति का संबंध लौह प्रौद्योगिकी काल से माना जाता है? तो लौह युगीन जनजाति कौन सी है? असुर जनजाति है, ऑप्शन बी इसका सही हो जाएगा। अगला है, और झारखंड में जनजाति से एक ब्रीफ इंट्रोडक्शन देख लो तो झारखंड में टोटल बत्तीस जनजाति है, इसमें आठ जनजाति को आदिम जनजाति का दर्जा प्राप्त है और, और बत्तीस जन, बत्तीस जनजाति में से आठ जनजाति जो है आदिम जनजाति है। और हाल ही में करंट अफेयर से एक सवाल बनेगा, झारखंड की एक जनजाति, एक समुदाय था भोक्ता, तो इसको भोक्ता जनजाति को कौन से जनजाति के में शामिल किया गया है? तो भोक्ता जाति को कौन से जनजाति में शामिल किया गया है, इसका आंसर कमेंट करके देना है।
और झारखंड की सबसे बड़ी जनजाति कौन सी है? संथाल। दूसरे नंबर पे उरांव, तीसरे नंबर पे मुंडा, चौथे नंबर पे हो। अगला है, निम्नलिखित में से कौन सा बेमेल है या कौन सा बेमेल है? एक है सरहुल जो फेस्टिवल है, खद्दी फेस्टिवल है, बाह परब फेस्टिवल है, लेकिन छऊ जो है एक है डांस है, तो इसका बेमेल हो जाएगा ऑप्शन डी, बेमेल को पहचानना था। अगला है, मंडा पर्व का संबंध किस देवता देवता से है? तो मंडा पर्व में किस देवता की आराधना किया जाता है? तो मंडा पर्व जो है आपका हो जाएगा ऑप्शन ए महादेव या शिव से संबंधित है। यह सवाल jssc में कई बार पूछा जा चुका है। आपसे पूछा जाए मंडा पर्व का सबसे प्रमुख क्षेत्र कौन सा है? तो मंडा पर्व का सबसे प्रमुख क्षेत्र हजारीबाग है, ये भी माइंड में रखिएगा। अगला है, रथ यात्रा मेले से संबंधित मंदिर है, तो झारखंड में रथ यात्रा मेला से संबंधित कौन सा मंदिर है? कमेंट करके बताना, नहीं बत, आपको बताना, कुछ बताने पूछेंगे तो यह सही आंसर हो जाएगा रथ यात्रा मेला जो है जगन्नाथ मंदिर से संबंधित है। और जगन्नाथ मंदिर के बारे में कुछ जानिए, इसके निर्माण कब हुआ है? सोलह सौ इक्यानवे में। किसके द्वारा किया गया है? एनी शाह के द्वारा करवाया गया है। और कहाँ पे है? झारखंड के रांची में स्थित है जगन्नाथ मंदिर। आपसे और जगन्नाथ मंदिर जो है उड़ीसा में जो पुरी का मंदिर है उसी के तर्ज पे झारखंड में विकसित किया गया था। और वैद्यनाथ मंदिर कहाँ पे है? यह जो है देवघर में है। इसकी स्थापना किसके द्वारा किया गया है? पूरनमल के द्वारा। और देवघर एक ऐसा स्थान पे है जहाँ पे शक्तिपीठ और ज्योतिर्लिंग दोनों स्थापित है। और टोटल कितने शक्तिपीठ है? इक्यावन। और ज्योतिर्लिंग कितने हैं? बारह। इनमें एक ज्योतिर्लिंग देवघर में भी स्थित है। और छिन्नमस्तिका मंदिर कहाँ पे है? यह जो है आपका राजरप्पा रामगढ़ में स्थित है। तो इसका सही आंसर है ऑप्शन ए। अगला है, चंद्रगुप्त मौर्य के कार्यकाल में किसने अपने भारत भ्रमण के दौरान राजमहल पहाड़ियों के अधोभाग में रहने वाली जंगली आदिम जनजातियों का उल्लेख मल्ली यानी मानव या सौरी के रूप में किया है? तो वह जनजाति कौन सा है? तो आपका आंसर क्या होगा इसका? तो इसका सही आंसर होगा, तो इसका किस कौन सा था चंद्रगुप्त मौर्य के समय आने वाला? मेगास्थनीज, ऑप्शन डी। तो मेगास्थनीज जो है चंद्रगुप्त मौर्य के समय भारत भ्रमण पे आया था, उन्होंने राजमहल के पहाड़ी में रहने वाले जंगली आदिम जनजातियों का उल्लेख मल्ली मानव या सौरी के रूप में किया है। और राजमहल में मुख्य रूप से कौन सा जनजाति निवास करती है? सौरिया पहाड़िया। उन्नीसवां है, वेद में विशेषकर अथर्ववेद में किस जनजाति की चर्चा एक अपरिग्रही एवं सीमित साधन वाली जनजाति के रूप में की गई है? तो कौन सा है? यह जनजाति है सबर जनजाति, ऑप्शन ए। और बंजारा जनजाति झारखंड की एक घुमक्कड़ जनजाति है, ये भी माइंड में रखिए। और शिल्पी महली जो है झारखंड की एक शिल्पी जनजाति है।
अगला है, खड़िया जनजाति में वह व्यक्ति जो गांव के पर्व त्योहारों में पूजा पाठ कराता है एवं तो उसको किस नाम से जाना जाता है? तो खड़िया जनजाति में वह व्यक्ति जो गांव के पर्व त्योहार में पूजा पाठ करवाता है इसको किस नाम से जाना जाता है? इसको कालो के नाम से जाना जाता है। ऑप्शन सी इसका सही हो जाएगा। अगला है, 1925 में गांधी जी ने चाईबासा मंडी में सभा करने के बाद किस जनजाति के सदस्यों से अलग से मुलाकात की थी? तो इसका सही आंसर क्या हो जाएगा? हो जनजाति। और गांधी जी पहली बार झारखंड कब आए थे? तो पहली बार झारखंड जो है 4 जून 1917 को झारखंड आए थे पहली बार। तो ये भी काफी महत्वपूर्ण सवाल है। और 1925 में मधुपुर में टाउन हॉल का उद्घाटन भी किया था गांधी जी के द्वारा। अगला सवाल है, जगदीशपुर हल्दिया बोकारो घामरा प्राकृतिक गैस पाइपलाइन परियोजना से झारखंड के कितने जिलों को फायदा मिलेगा? यह झारखंड के 4 जिलों को फायदा मिलेगा। आपसे अब भी पूछा जा सकता है, जगदीशपुर हल्दिया बोकारो घामरा प्राकृतिक गैस पाइपलाइन योजना जो किसके द्वारा बनाया जा रहा है? गेल के सौजन्य से बनाया जा रहा है। अगला है, झारखंड में जगदीशपुर हल्दिया बोकारो घामरा प्रा-, प्राकृतिक पाइपलाइन परियोजना की लंबाई लगभग कितनी है? इसकी लंबाई जो है 500 किलोमीटर ओवरऑल है। केंद्र सरकार द्वारा डिस्कॉम की वित्तीय शाखा परिचालन क्षमता में सुधार लाने के उद्देश्य से चलाई जाने वाली उदय योजना से जुड़ने वाला पहला राज्य कौन है? तो उदय योजना से जुड़ने वाला पहला राज्य कौन सा है? झार है झारखंड ही है। ऑप्शन सी इसका सही हो जाएगा। ग्रामीण युवाओं को कृषि कर्म की ओर आकर्षित करना और हरित क्रांति लाने के उद्देश्य से चलाई जाने वाली आर्या योजना की शुरुआत कब हुई है? यह जो है योजना जो है कृषि कार्य से जुड़ा हुआ है। इसमें कृषि की ओर से वित्तीय सहायता और रोज और प्रशिक्षण से संबंधित है आर्या योजना। तो यह है कब शुरुआत हुई है? 2016 में। ऑप्शन डी सही हो जाएगा। अगला सवाल के बढ़ते हैं, तांबे से बनी कुल्हाड़ी और तांबे की खान के अवशेष झारखंड के किस जिले से प्राप्त हुए हैं? तो यह झारखंड के हजारीबाग जिले से प्राप्त हुए हैं। आपसे पूछा जाएगा तो कितने तांबे के खान प्राप्त हुए हैं पुरातात्विक काल में? उनचास तांबे के खान प्राप्त हुए हैं। कहां से? बाहर गंडा से, ये भी माइंड में रखिएगा। अगला है, प्रतिहार शासक महेंद्रपाल के शिलालेख की प्राप्ति कहाँ हुई है? तो प्रतिहार शासक महेंद्रपाल के शिलालेख की प्राप्ति झारखंड में कहाँ से हुई है? यह जो है इटखोरी से हुई है। इटखोरी कहाँ पे है? इटखोरी जो है चतरा में स्थित है। तो प्रतिहार शासक महेंद्र पाल के शिलालेख जो है इटखोरी में प्राप्त हुई है। और चतरा में एक प्रमुख मंदिर है भद्रकाली मंदिर, और इसका संबंध जो है पाल काल से संबंधित है, ये भी माइंड में रखिएगा। अगला है, नागवंश के चौथे शासक प्रताप राय ने अपनी राजधानी कहाँ बनाई थी? तो नागवंश के पहले शासक कौन थे? फनी मुकुट राय। और, और नागवंश के चौथे शासक कौन थे? प्रताप राय। इन्होंने अपनी राजधानी जो है चुटिया को बनाया था। और, और फनी मुकुट राय ने अपनी राजधानी सुतियांबे में बनाया था। और दोईसा जो है दुर्जन साल के द्वारा बनाया गया था। अगला है, भंडारण एवं उत्पादन की दृष्टि से झारखंड का सर्वप्रमुख कोयला केंद्र कौन सा है? तो भंडारण और उत्पादन की दृष्टि से झारखंड का सर्वप्रथम कोयला केंद्र कौन सा है? यह झरिया है। झरिया कहाँ पे है? झरिया जो है झारखंड के धनबाद जिले में स्थित है और झरिया के खान में ही भूमि के अंदर आग लगा हुआ है, ये भी माइंड में रखिए। अगर पूछा एरिया के मामले में सबसे बड़ा कोयला खान कौन सा है, तो एरिया के मामले में कोयला क्षेत्र जो है करणपुरा है। और झारखंड में सबसे पहले कोयला कहाँ निकाला गया था? झरिया से। और भारत का सबसे बड़ा कोल वाशरी झारखंड का कौन सा है? तो करगाली कोल वाशरी सबसे बड़ा है, ये भी माइंड में रखिए। अगला है, पलामू जिले का पाट क्षेत्र निम्न में से किस खनिज की प्राप्ति के लिए प्रसिद्ध है? तो पाट क्षेत्र जो है लगभग एक पहाड़ी क्षेत्र है लेकिन समतल है, तो लेकिन पलामू क्षेत्र के पाट क्षेत्र से कौन से खनिज की प्राप्ति होती है? ये बॉक्साइट हो जाएगा सही आंसर, ऑप्शन ए बॉक्साइट। अगला है, झारखंड में प्राप्त होने वाले अभ्रक को रूबी प्रकार का अभ्रक कहा जाता है। तो रूबी अभ्रक का रंग कैसा होता है? तो रूबी अभ्रक सबसे अधिक कहाँ मिलता है? यह झारखंड के कोडरमा में पाया जाता है। तो रूबी अभ्रक का कलर जो होता है ब्लू होता है, नीला, ऑप्शन सी इसका सही हो जाएगा। और भारत की अभ्रक राजधानी कौन सी है? तो अभ्रक राजधानी जो है कोडरमा को कहा जाता है, ये भी माइंड में रखिएगा। अगला है, झारखंड के पठारी क्षेत्र से प्राप्त लघु पाषाण उपकरणों को किस नाम से जाना जाता है? तो झारखंड के पठारी क्षेत्र से प्राप्त लघु पाषाण उपकरणों को किस नाम से जाना जाता है? तो यह नाम है पेलियोलिथिक, ऑप्शन ए सही हो जाएगा। अगला है, पार्श्वनाथ पर्वत पर जैनों के अतिरिक्त प्रदेश के एक जनजाति समुदाय का भी तीर्थ स्थल है। निम्न में से उस जनजाति समुदाय की पहचान करें। तो पार्श्वनाथ के पहाड़ जो है मुख्य रूप से जैन धर्म से संबंधित है, जैन धर्म का तीर्थ स्थल है। वहां पे जैन धर्म के चौबीस में बीस तीर्थंकरों ने अपने निर्वाण की प्राप्ति की है। लेकिन वहां पे झारखंड की एक जनजाति है संथाल, उसका भी तीर्थ स्थल है। ऑप्शन ए इसका सही हो जाएगा। अगला है, किस आदिवासी आंदोलन में परंपरागत अर्थात झूम खेती की तरफ लौटने का आह्वान किया गया था? तो झूम खेती की तरफ लौटने का आह्वान किस आंदोलन में किया गया था? यह है ताना भगत आंदोलन। और ताना भगत आंदोलन कब हुआ था? उन्नीस सौ चौदह में। किसके नेतृत्व में? जतरा उरांव के नेतृत्व में हुआ था, ये भी माइंड में रखिएगा। और खरवार आंदोलन कब हुआ था? अठारह सौ चौहत्तर में। अठारह सौ चौहत्तर में किसके नेतृत्व में? भागीरथ मांझी के नेतृत्व में हुआ था खरवार आंदोलन। अगला है, झारखंड राज्य के विधानमंडल का रूप कैसा है? तो झारखंड राज्य के विधानमंडल का रूप कैसा है? तो यह रूप जो है एक सदनात्मक है, केवल यहाँ विधानसभा है, विधानमंडल नहीं है, विधान परिषद नहीं है, तो केवल विधानसभा है। ऑप्शन ए सही हो जाएगा। अगर बात करें झारखंड में टोटल सदस्यों, निर्वाचित सदस्यों की संख्या कितनी है? टोटल निर्वाचित सदस्यों की संख्या इक्यासी है। इसमें आरक्षण वार सीटों की संख्या भी एक बार रिवाइज कर लीजिए। तो टोटल 28 सीट जो है एसटी के लिए रिजर्व है, 9 सीट क्या है एससी के लिए है, और 44 सीट जो है अनरिजर्व है। तो टोटल इक्यासी सीटों सीट है, निर्वाचित सीटों की संख्या इक्यासी है, ये भी माइंड में रखिएगा। अगला है, भारत छोड़ो आंदोलन 1942 ईस्वी के दौरान आंदोलनकारियों ने झारखंड के किस स्थान पर समानांतर सरकार की स्थापना की थी? तो समानांतर सरकार की स्थापना कहाँ पे किया गया था? सरवन में। आपसे पूछ, ऐसे भी पूछा जा सकता है सरवन कहाँ पे है? तो सरवन जो है देवघर जिले में पड़ता है। यहीं पे भारत छोड़ो आंदोलन के दौरान क्रांतिकारियों के द्वारा समानांतर सरकार की स्थापना किया गया था। ऑप्शन ए इसका सही हो जाएगा। अगला है, छोटा नागपुर खास के नागवंश की प्रथम राजधानी कहाँ थी? तो छोटा नागपुर खास के नागवंश के प्रथम राजधानी जो था सुतियांबे था। ऑप्शन ए सही हो जाएगा। और नागवंश के संस्थापक कौन थे? संस्थापक बात जो करें फनी मुकुट राय थे, और उसे नागवंश का आदि पुरुष भी बोला जाता है। उन्होंने अपने राज्य में गैर आदिवासियों को बसने की इजाजत दिया था और चुटिया को राजधानी प्रताप राय ने बनाया था, ये भी माइंड में रखिएगा। अगला है, एक ताम्रपत्र पर झारखंड शब्द का उल्लेख मिला है, यह ताम्रपत्र किस शताब्दी का है? तो यह शताब्दी जो है तो झारखंड शब्द का प्रथम उल्लेख जो है तेरहवीं शताब्दी के एक ताम्रपत्र में मिलता है। ऑप्शन सी इसका सही हो जाएगा। अगला है, किस नागवंशी शासक के विषय में कहा जाता है कि उसने गैर आदिवासियों को आमंत्रित कर अपने राज्य में बसाया? तो यह कौन थे? तो इसके संबंध में बता चुके हैं फनी मुकुट राय। और भीमकर्ण ऐसा शासक था जिन्होंने अपने टाइटल में राय की जगह कर्ण लगाया था। कर्ण लगाने का प्रचलन किसने शुरू किया था? भीम, भीमकर्ण ने।
तो इसका संबंध ऑप्शन डी है, सही आंसर ऑप्शन डी है। अगला सवाल देखते हैं, झारखंड राज्य में अनेक स्थानों पर सीढ़ी नुमा खेती करने का प्रमुख उद्देश्य क्या है? तो झारखंड के बहुत से क्षेत्र में आपको सीढ़ी नुमा खेत मिलेगा, तो इसका उद्देश्य क्या है? तो इसका उद्देश्य जो है वर्षा के पानी का भरपूर प्रयोग करने के लिए। तो क्योंकि झारखंड का क्षेत्र जो है ढलाल नुमा है, पहाड़ी क्षेत्र है, इसलिए इसलिए सीढ़ी नुमा खेत बना के वर्षा के पानी का भरपूर उपयोग किया जाता है। ऑप्शन सी इसका सही हो जाएगा। अगला है, निम्न में से किस राज्य की स्थापना दक्षिण भारत से आए हंसराज देव ने किया था? तो हंसराज देव ने खड़गडिया राज्य की स्थापना किया था। और खड़गडिया राज्य वर्तमान में कहाँ पे है? झारखंड के गिरिडीह डिस्ट्रिक्ट में पड़ता है खड़गड़िया, ये भी माइंड में रख लीजिएगा। अगला है, राजरप्पा स्थित छिन्नमस्तिका शक्तिपीठ मंदिर का निर्माण किसके काल में हुआ था? तो राजरप्पा जो रामगढ़ में है वहां छिन्नमस्तिका शक्तिपीठ का मंदिर है। यह जो है पाल वंश के शासक के समय हुआ था, पाल शासक के समय। ऑप्शन ए सही हो जाएगा। अगला है, झारखंड में स्वराज पार्टी के प्रतिनिधि के रूप में प्रांतीय लेजिस्लेटिव काउंसिल का प्रतिनिधि निम्न में से किससे चुना गया था? तो स्वराज पार्टी के प्रतिनिधि के रूप में प्रांत लेजिस्लेटिव काउंसिल का प्रतिनिधि किसको चुना गया था? तो वह थे कृष्ण बल्लभ शाह। ऑप्शन ए सही हो जाएगा। अगला सवाल है, सिमको हत्याकांड कब हुआ था जिसमें पैंसठ आदिवासियों की मृत्यु एक जनसभा में पुलिस द्वारा गोली चलाए जाने के बाद हो गई थी? तो सिमको हत्याकांड कब हुई थी? सन उन्नीस सौ उनचालीस में। ऑप्शन ए सही हो जाएगा। अगला है, जयपाल सिंह का मूल नाम क्या है? जयपाल सिंह का मूल नाम जो है वेनंद पाहन है, तो ऑप्शन से ए सही हो जाएगा। और जयपाल सिंह से काफी सवाल पूछे जाते हैं, तो जयपाल सिंह का जन्म कहाँ हुआ था सबसे पहले जानिए, टकरा में हुआ था। टपरा टकरा नामक स्थान में जयपाल सिंह का जन्म। वे किससे संबंधित थे? ये हॉकी के खिलाड़ी रह चुके हैं और उन्नीस सौ अट्ठाईस के एम्स्टर्डम ओलंपिक में भारतीय ओलंपिक टीम द्वारा जो गोल्ड मेडल जीता गया था उसके कैप्टन भी थे भारतीय हॉकी टीम के जयपाल सिंह। आगे चल के 1950 में उन्होंने झारखंड पार्टी का गठन किया था और इसका विलय उन्नीस में कांग्रेस में कर दिया गया था, ये भी माइंड में रखिएगा। तो रामगढ़ अधिवेशन का उन्हें रामगढ़ अधिवेशन कब हुआ था? सन 1940 में। तो यह किस नंबर का कांग्रेस का वार्षिक अधिवेशन था? तो 1940 का रामगढ़ अधिवेशन कांग्रेस का किस नंबर का अधिवेशन था? तो यह था कांग्रेस का तिरपनवां अधिवेशन। और रामगढ़ का अधिवेशन की अध्यक्षता किसने किया था? कांग्रेस के रामगढ़ अधिवेशन की अध्यक्षता जो है अबुल कलाम आजाद ने किया था। और अबुल कलाम आजाद कांग्रेस के इतिहास में सबसे अधिक दिनों तक अध्यक्ष रहने वाले व्यक्ति थे, क्योंकि 1940 से 1945 के बीच कांग्रेस में अध्यक्ष पद का चुनाव नहीं हुआ था।
अगला है, पद्मश्री सम्मान से सम्मानित झारखंड का प्रथम आदिवासी कौन थे? तो पद्मश्री सम्मान से सम्मानित झारखंड का प्रथम आदिवासी कौन थे? तो चार ऑप्शन है, तो इसका सही आंसर हो जाएगा जुएल लाकड़ा। तो जुएल लाकड़ा प्रथम आदिवासी थे जिसे पद्मश्री सम्मान से सम्मानित किया गया था। और जुएल लाकड़ा ने 1915 में छोटा नागपुर उन्नति समाज का गठन किया था। इसके बाद ठेबले उरांव ने 1930 में किसान सभा का गठन किया था। कार्तिक उरांव ने उन्नीस सौ अड़सठ में आदिवासी विकास परिषद की स्थापना किया था। अगला है, झारखंड की कृषि में किस फसल का स्थान सर्वोपरि है? तो झारखंड में कौन से फसल का स्थान सर्वोपरि है? तो अगहनी फसल हो जाएगा, जिसे अगहन में काटा जाता है। अगर यहाँ पे खरीफ फसल दिया रहा था तो खरीफ मार, मार सकते थे, लेकिन यहाँ खरीफ नहीं दिया है, इसलिए अगहनी हो जाएगा ऑप्शन डी। अगला है, झारखंड राज्य की भूगर्भिक संरचना में प्राचीनतम है। तो झारखंड राज्य की भूगर्भिक संरचना में सबसे प्राचीनतम कौन सी है, क्या है? तो यह सबसे है प्राचीनतम जो है आर्कियन ग्रेनाइट नीस एवं धारवाड़ की चट्टानें। तो आर्कियन ग्रेनाइट नीस और धारवाड़ की चट्टानें झारखंड की भूगर्भीय संरचना में सबसे प्राचीनतम है। ऑप्शन सी इसका सही है। अगला है, नागवंश के किस शासक ने अपनी उपाधि राय के बदले कर्ण रखी थी? तो राय के बदले अपने टाइटल कर्ण किसने रखा था? बता चुके हैं, भीम ने। भीम कर्ण ने अपनी राय उपाधि जो है राय सर टाइटल लगता था, इसके स्थान पे कर्ण रखना प्रारंभ किया था। अगला है, मड़ुआ की गिनती मोटे अनाज के रूप में की जाती है, इसका उत्पादन झारखंड में सर्वाधिक कौन सा जिला करता है? तो मड़ुआ आजकल के छात्र मड़ुआ को बहुत से छात्र देखे भी नहीं होंगे, किसको मड़ुआ बोला जाता है? तो मड़ुआ जो है इसकी गिनती मोटे अनाज में की जाती है। तो मड़ुआ जो है एकदम काला काला और छोटा छोटा ब्लैक ब्लैक और ब्लैक और ब्लैक और महीन महीन दाना होता है सरसों की तरह ही। तो इसका उत्पादन सबसे अधिक कहाँ होता है? तो इसका सबसे अधिक उत्पादन मड़ुआ का उत्पादन जो है हजारीबाग डिस्ट्रिक्ट में होता है। मड़ुआ हजारीबाग में मक्का का उत्पादन सर्वाधिक होता है और मड़ुआ का उत्पादन जो है सिंहभूम में होता है। तो इसका सही आंसर हो जाएगा सिंहभूम। और पलामू में दलहन और तिलहन का सर्वाधिक उत्पादन होता है पलामू में, ये भी माइंड में रखिएगा। तो, तो एक बार सिंहभूम में मड़ुआ का सर्वाधिक उत्पादन सिंहभूम, मक्का का सर्वाधिक उत्पादन हजारीबाग और दलहन और तिलहन का सर्वाधिक उत्पादन पलामू में। अगला है, फिरोज शाह तुगलक के समय छोटा नागपुर में नागवंश का शासक कौन था? तो फिरोज शाह तुगलक के समय छोटा नागपुर में नागवंश का शासक कौन था? शिवदास कर्ण, ऑप्शन सी सही हो जाएगा। अगला तिरपनवा सवाल देखते हैं, निम्नलिखित में कौन पढ़ा राजा के सहायक के रूप में कार्य करता है? तो पढ़ा राजा के सहायक के रूप में कौन कार्य करता है? तो दीवान, ऑप्शन बी इसका सही है।
अगला देखते हैं, झारखंड का सबसे लंबा राष्ट्रीय राजमार्ग कौन है? तो झारखंड का सबसे लंबा एनएच कौन है? नेशनल हाईवे एनएच 33 है। कहाँ से कहाँ गुजरती है? बहरी, बरही से बरही, बरही से बहरागोड़ा तक गुजरती है एनएच 33। अगला है, भारत संविधान में अभी तक झारखंड की कितनी जनजातियों को अनुसूचित जनजाति घोषित किया गया है? तो भारतीय संविधान में अभी तक झारखंड की टोटल 32 जनजातियों को अनुसूचित जनजाति का दर्जा घोषित दिया गया है। उसमें 2003 में झारखंड की इकतीसवीं जनजाति कौन बनी थी? कंवर जो है झारखंड की इकतीसवीं जनजाति बनी थी और बत्तीसवीं जनजाति कौन बनी थी? कोल। लेकिन और हाल ही में भारत सरकार ने झारखंड की एक, एक समुदाय है भोगता, इसको खरवार जनजाति में शामिल किया है। तो भोक्ता समुदाय को कौन से जनजाति में शामिल किया गया है? खरवार। ये भी माइंड में रखिएगा। रोलेट एक्ट का रांची के विरोधियों में निम्न में से कौन शामिल था? तो रोलेट एक्ट का विरोध करने में रांची में कौन शामिल था? तो इसका सही आंसर हो जाएगा बारेश्वर सहाय और गुलाब तिवारी, ऑप्शन ए सही हो जाएगा। जैन धर्म के अंतिम तीर्थकर महावीर का छोटा नागपुर क्षेत्र में भ्रमण का उल्लेख किस ग्रंथ में मिलता है? तो जैन धर्म के टोटल तीर्थकर कितने हैं? 24। और चौबीसवें तीर्थकर महावीर का उल्लेख मिलता है कि छोटा नागपुर क्षेत्र में भ्रमण किए थे, तो यह किस ग्रंथ में मिलता है? आचरण सूत्र, ऑप्शन ए सही हो जाएगा। मजदूर आंदोलन के दौरान झारखंड भी अछूता नहीं रहा। उन्नीस सौ अट्ठाईस ईस्वी के जमशेदपुर मजदूर हड़ताल को समाप्त कराने के लिए किसकी महत्वपूर्ण भूमिका रही थी? तो महत्वपूर्ण भूमिका जो था सुभाष चंद्र बोस का था, ऑप्शन सी इसका सही हो जाएगा। अगला सवाल देखते हैं, किस वर्ष में सिंहभूम में कोटा गोरा स्थान में 60 प्रमुख गुरुओं की सभा हुई, जिसमें हिंसात्मक रूप में जमींदारों, राजाओं तथा सरकारी कर्मचारियों का सफाया करने की योजना बनाई गई थी? तो सिंहभूम में उन्नीस सौ अठारह सौ निन्यानवे में कोटा गोरा स्थान पर 60 धर्मगुरुओं की एक सभा हुई, जिसमें इन्होंने फैसला लिया था कि जो जमींदार हैं, राजा हैं और सरकारी कर्मचारी जो दमन कर रहे हैं, इनको हिंसा का सहारा लेकर सफाया किया जाएगा। अठारह सौ निन्यानवे इसका सही आंसर है। अगला है, तुरिया भगत और जीतू भगत के नेतृत्व में तानाओं की सभा में चौकीदारी कर और मालगुजारी बंद करने का प्रस्ताव कब पारित किया गया? तो तुरिया भगत और जीतू भगत के नेतृत्व में ताना भगत के द्वारा ताना भगत की सभा में चौकीदारी कर और मालगुजारी कर देना का प्रस्ताव कब बंद किया, पारित किया गया था? तो यह है 1919, दिसंबर 1919, ऑप्शन सी। तो ये थे झारखंड जीके डोज सेट 10 में कुछ महत्वपूर्ण सवाल। I hope आपको वीडियो अच्छी लगी होगी। मिलते हैं अगले सेट में, तब तक पूरा।